तो हम लोग अभी जीके पढ़ रहे हैं। जीके में तो अभी हाल फिलहाल ये जो कल पढ़े थे पहले से, तो ये अभी रिवाइज मार रहे हैं। स्टैटिक जीके वाला जो था तो ये अभी हम लोग रिवाइज करने बैठे हैं। तो आज हम लोग ये ये रिवाइज करेंगे, एक एक दो तीन, ये तीन चैप्टर, एक दो तीन, ये तीन चैप्टर रिवाइज करके फिर एक दो तीन आज ये तीनों पढ़ने वाले हैं। तो हम लोग यहाँ बैठे हैं अभी, तो अभी बिस्तर पे ही बैठ के ये सब अभी रिवाइज कर रहे हैं। तो यहाँ तक अभी रिवाइज किए, यहाँ सब पूरा रिवाइज कर रहे हैं। रिवाइज करने के बाद फिर यहाँ से स्टार्ट करेंगे। केंद्र सरकार की प्रमुख योजना है, फिर ये पढ़ेंगे तो आप लोगों को दिखाते हैं आगे। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे कॉलेज का थोड़ा पढ़ाई था, तो कॉलेज का पढ़ाई पढ़ने बैठ गए, क्योंकि कॉलेज का भी थोड़ा पढ़ना पड़ता है। तो यहाँ कॉलेज का शॉर्ट क्वेश्चन हम लोग थोड़ा याद कर रहे थे, ऑलरेडी याद किए, थोड़ा रिवाइज कर रहे थे, क्योंकि डेली डेली थोड़ा रिवाइज करने से ना दिमाग में बैठा रहता है, इसीलिए थोड़ा ज़्यादातर रिवाइज कर रहे हैं। फिर रिवाइज करने के बाद हम लोग करने वाले हैं मैथ, पढ़ने के बाद ये। हाँ तो दोस्तों हम लोग कल किए थे टाइम एंड वर्क का। तो टाइम एंड वर्क का जब कर रहे थे तो हम लोग आपको बताए थे कि हम जो आप लोगों को आज दिखाएंगे क्या क्या किए, तो बेसिक ही किए हैं, ज़्यादा कुछ नहीं, वही सब सवाल किए हैं कि ए दस दिन में काम को पूरा करता है, बी तीस दिन में करता है, तो दोनों मिल के इस काम को कितने दिन में पूरा करेगा, तो यही सब। फिर ए इतना दिन में काम करता है, बी इतना दिन में, और बी आधा काम करके भाग जाता है, तो सी ए कितना दिन में काम करेगा, यही सब मतलब बेसिक वाला सवाल ही किया हूँ। तो अच्छा ही लगा, समझ में भी आया, बहुत ही अच्छा टॉपिक था, मज़ा आया करने में, इजी टॉपिक था, मेरे ख्याल से इजी था। तो दोस्तों हम लोग ना आज क्या करें, मतलब हम तो नोट्स बना रहे थे, आप लोग को दिखाए थोड़ा देर पहले, तो नोट्स बनाते बनाते ना क्या हुआ, घर में अब मोबाइल ही नहीं है, एक मोबाइल से जिससे हम वाईफाई ली, तो मोबाइल लेके मेरे बहन चली गई है चाची के घर, और हम अकेले घर में बैठे हुए हैं। अब ना मोबाइल में रिचार्ज है ना कुछ, हम तो क्लास कर नहीं पा रहे टाइम एंड वर्क का। तो सोच रहे इसको रात में टाइम एंड वर्क का जो दूसरा क्लास था उसको रात में कर लेंगे, और अभी हम जाते हैं थोड़ा मैथ प्रैक्टिस कर लेते हैं, और मैथ प्रैक्टिस करने के बाद थोड़ा रीजनिंग प्रैक्टिस कर लेते हैं, उसके बाद थोड़ा हिंदी को भी आज देखेंगे, ठीक है। तो आज मैं ये सोचा हूँ, तो आप लोग कैसे पढ़ रहे हैं आप लोग कमेंट करके बताते रहिएगा, जहाँ आप लोग कैसे पढ़ रहे हैं, कौन से स्ट्रैटेजी से क्या पढ़ रहे हैं, रेगुलर पढ़ रहे हैं कि नहीं, कि किसी दिन गैप हो जा रहा है कुछ रीज़न वाइज, तो आप लोग ये कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि अब तीसरी दिन बचा है, तो अब गैप करके फ़ायदा तो तुम्हारा भी नहीं होगा, तुम्हारा लॉस ही होगा जितना गैप करोगे। तो हम, मेरा तो खुद ऐसे हो जा रहा है, सो के उठ ही नहीं पा रहे, इतना ठंड है, सुबह को चार बजे सोच रहे उठेंगे, चार बजे उठ ही नहीं पा रहे हैं, लेट हो जा रहा है, लेट हो जा रहा है तो मेरा शेड्यूल बिगड़ जा रहा है, आधा छूट जाता है। हिंदी तो अभी पकड़े तक नहीं है, अब हिंदी थोड़ा मेरा ठीक है, लगभग चौबीस पच्चीस स्कोर आ जा रहा है, उसको थोड़ा सा अपग्रेड करना है तो थोड़ा और पढ़ना पड़ेगा, लेकिन हमको पता है तो उसको थोड़ा पढ़ेंगे, हमको भी मालूम है पढ़ना है तो पढ़ेंगे उसको। तो वही सोच रहे हैं अब क्या किया जाए। तो धीरे धीरे अभी तो फ्री हो गए हैं पूरा, तो अभी कुछ मोबाइल का तो कोई काम ही नहीं है, रिचार्ज नहीं है, तो अब क्या करते हैं, खाली प्रैक्टिस करते हैं, मैथ रीजनिंग का पूरा प्रैक्टिस कर लेंगे, और प्रैक्टिस करने के बाद हम लोग फिर थोड़ा वो जो टेबल वगैरह होता है कि वो याद है थोड़ा बहुत, और थोड़ा और स्ट्रॉन्ग से याद कर लेंगे उसको। तो अभी वही याद, जितना याद करने का सीन है अभी ये फेंका है तो अभी याद कर लेते हैं। घर शांत है थोड़ा तो अभी याद कर लेते हैं, अभी याद कर लेते हैं, फिर बाद में उस रात को जब बहन आएगी तो उससे हॉटस्पॉट लेके फिर हम क्लास कर लेंगे। फिर तो दोस्तों ये जो एवरेज का चैप्टर है ये इजी है, लेकिन मेरे को ना थोड़ा एक बार देखे तो उतना समझ नहीं आया। तो हम तो कर लिए थे थोड़ा बहुत, कुछ कुछ ना क्वेश्चन समझ आया था, ये पहले समझ में आया, कहीं कहीं ना जाकर अटक गए हैं, हमको समझ ही नहीं आ रहा है। तो क्या किया, आज तो फ्री मिला टाइम, तो हम क्या करते हैं इसको रिवाइज कर लिए, इसको ना एवरेज को आप क्लियर कर लिए हैं थोड़ा, अब खाली प्रैक्टिस सेट लगा के और पूरा टोटली क्लियर करना है कि जी हाँ हमसे ये पूरा क्लियर है कि नहीं। तो ऐसी हल्का फुल्का क्लियर है, समझ गए हैं। तो दोस्तों ये है रीजनिंग। तो रीजनिंग में ना मेरा जो जो चैप्टर एक्चुअली हो गया है तो सिर्फ उसी का हम अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि अभी यहाँ पे प्रैक्टिस लगा रहे हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी कल वर्गीकरण का लगाए थे, तो आज भी थोड़ा वर्गीकरण का देख लेंगे, और वर्गीकरण का देखने के बाद हम एनालॉगी, आज एनालॉगी एनालॉगी करेंगे। तो एज एनालॉगी का करते हैं, फिर एनालॉगी का करके फिर कल से फिर दूसरा करेंगे, कल दूसरा चैप्टर, फिर ऐसे रेगुलर। हाँ तो दोस्तों हम लोग पढ़ने बैठे हैं हिंदी। तो अब हिंदी में ना सोच रहे जो ये विलोम शब्द दिया है, तो ये विलोम शब्द में हम याद ना करें, खाली ये प्रैक्टिस सेट अगर अगर लगा लेते हैं तो क्या मेरे ख्याल से हो जा सकता है। तो ये जो इतना सारा विलोम शब्द है, ये इतना सारा विलोम शब्द तो याद होगा नहीं इतना जल्दी, और कितना ही याद होगा, आज याद करेंगे कल फिर भूल जाएंगे इतना सारा में। उससे बढ़िया हमको लग रहा है कि यहाँ से जैसे ये एक नंबर क्वेश्चन है, यहाँ प्रैक्टिस ही मार लेते हैं, हर इसी चैप्टर का डेली का डेली प्रैक्टिस मार लेंगे तो फिर हो जाएगा मेरे ख्याल से। तो यहाँ हम जाते हैं और हिंदी में थोड़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं, मिनिमम बीस क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे डेली। तो यहाँ विलोम शब्द में बीस क्वेश्चन करेंगे, यहाँ तक है बीस क्वेश्चन का जा रहा है, प्रैक्टिस करेंगे अब। तो दोस्तों हम ना हिंदी का सोच रहे हैं कि विलोम शब्द ना याद करें, तो आप लोग कमेंट में बताओ कि वैसे मेरा निकल जाएगा कि नहीं, थोड़ा आप लोग कमेंट में बताओ, थोड़ा मेरा हेल्प करो। और आप लोग भी कैसे पढ़ रहे हैं कि नहीं तो वो भी कमेंट में बताना। कमेंट में आप हर एक चीज़ बताओ, हमसे जो पूछना वो भी पूछ लो, ठीक है। हम जैसे पढ़ रहे पढ़ ही रहे आप लोगों को सामने और डेली दिखाई रहे, और डेली जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर देना, तो उससे मोटिवेशन बढ़ेगा। कमेंट तो जरूर करना, तो और मोटिवेट होंगे, तो और पढ़ेंगे और मजा आएगा। एक साथ मिलकर पढ़ रहे हैं, आप लोग भी पढ़िए, हम भी पढ़ रहे हैं, इस बार सब एक साथ सिलेक्शन लेंगे। जय हिंद, जय भारत।